अगर हम यहाँ पर inverter की कीमत की बात करते हैं और बताइए आपको कौन सी बैटरी की जरूरत है और साथ में ही क्या-क्या घर का लोड चलाना है, कमेंट करके बताइए। चलिए अब बारी आती है यहाँ पर पांच हॉर्स पावर के आटा चक्की क्या इस inverter पर चलेगी या नहीं, आप कमेंट करके बताइए। चलिए लाइव तो देख लीजिए। सबसे पहले ये हमारी एमसीबी, इसे हम चक्की को ऑन कर रहे हैं। हेलो फ्रेंड्स, आप कैसे हैं? I hope कि बहुत बढ़िया होंगे। फ्रेंड्स आज हम बात करने वाले हैं cellcronic के 7G technology वाले inverter, साथ में ही लिथियम आयन फॉस्फेट बैटरी के बारे में। चलिए तो सबसे पहले बात करते हैं कि इसके साथ में आपको क्या-क्या मिलने वाला है। यहां पर ऐसे सीरीज में आप देखते हैं कि Wi-Fi एक सिटी लिमिटर मिलता है, जो मैंने लास्ट वीडियो में बताया था कि यानी कि आपके पास में जब तक सोलर नेट मीटर नहीं लगता है तब तक आप अगर लोड चलाना चाहते हैं तो आप सिटी यूज कर सकते हैं। उसके बाद में आपको मिलता है यहां पर तीन कनेक्शन दिखाई दे रहे हैं, जेन कनेक्शन, बैकअप कनेक्शन, तो इन तीनों के कनेक्टर यहां पर देखने को मिल जाते हैं। इसके साथ में ही आप देखते हैं यहां पर सोलर इंस्टॉलेशन के लिए MC4 connector, तो वो भी इसमें मिल जाते हैं। साथ में ही आपको मिलते हैं यहां पर बैटरी कनेक्टर, तो बैटरी कनेक्टर के साथ में ही यहां पर इस inverter को हैंगिंग करने के लिए यानी कि दीवार पर टांगने के लिए इसके साथ में नट बोल्ट और फास्टनर वगैरह वो सारी चीजें यहां पर देखने को मिल जाती हैं। चलिए सबसे पहले बात करते हैं अपन टेक्निकल डिटेल की। तो इस inverter की कैपेसिटी ये बात करते हैं तो पांच किलोवाट इसकी कैपेसिटी है। साथ में ही अगर हम यहां पर सोलर पैनल की बात करते हैं तो 9 किलोवाट सोलर पैनल लगा सकते हैं। चार्ज मोड में बैटरी वोल्टेज है 48 वोल्ट, यानी कि अगर आप लिथियम आयन बैटरी लगा रहे हैं तो 48 वोल्ट में, और लिथियम आयन नहीं लगा रहे हैं, लीड एसिड लगा रहे हैं तो आपको चार बैटरी लगानी है। 12-12 वोल्ट की चार बैटरी करेंगे तो 48 वोल्ट हो जाएगा। इसके साथ में नेक्स्ट देखते हैं बैटरी करंट 130 एम्पियर और साथ में ही एसी इनपुट वोल्टेज 220 230, जो नॉर्मल अपने भारत में 230 वोल्टेज और 220 तक चलता है वही आपको जरूरत होता है। एसी इनपुट फ्रीक्वेंसी 50 हर्ट्ज, उसके साथ में AC input rated current 27 ampere, maximum AC input current 41 ampere, maximum DC PV input voltage 550 VDC रहती है। और उसके साथ में एमपीपीटी इनपुट यानी कि डुअल एमपीपीटी है, मैंने पहले भी बताया था। और इसकी जो रेंज रहती है 90 से 520 यानी कि 90 से 520 वीडीसी तक के आप सोलर पैनल कनेक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं ऑन ग्रिड मोड की। एसी आउटपुट वोल्टेज यहां पर 220, 230, एसी आउटपुट फ्रीक्वेंसी वही 50 hertz, AC output rated current 27 ampere और मैक्सिमम एसी करंट वो भी 27 एम्पियर रहेगा और एसी आउटपुट रेटेड पावर 6 किलोवाट। और उसके बाद में आप देखते हैं एसी आउटपुट पावर फैक्टर है आठ और बैटरी डिस्चार्ज वोल्टेज है 40 से 60 वीडीसी और बैटरी डिस्चार्ज करंट 130 एम्पियर पर और बैटरी डिस्चार्ज पावर 6 किलोवाट। नेक्स्ट यहाँ पर देखते हैं आप ऑफग्रिड। ऑफग्रिड में आप देखते हैं तो एसी आउटपुट 230 वोल्ट और एसी आउटपुट रेटेड पावर 6 किलोवाट और बैटरी डिस्चार्ज इसमें भी 40 से 60 वीडीसी और मैक्सिमम डिस्चार्ज करंट 130 एम्पियर तक का रहता है। चलिए अब चलते हैं हम फीचर्स के बारे में। सबसे पहले आप देखते हैं कि inverter के ऊपर galaxy 7G मॉडल नंबर, यहां पर आप देखते हैं तो PV, battery, grid, backup, communication और अलार्म, यहां पर ये इंडिकेटर हैं जो हम इंस्टॉलेशन के बाद समझने वाले हैं। एक यहां पर डिजिटल Display मिल जाती है, पहले 7G का वीडियो देखा होगा आप, उसमें Display नहीं थी, लेकिन यहां पर Display आ गई है। उसके साथ में यहां पर कंपनी का लोगो आ जाता है। inverter के बॉटम साइड में आते हैं तो सबसे पहले आप देखते हैं कि यहां पर बैटरी कनेक्टर हैं जो प्लस और माइनस, रेड वाला प्लस का है और माइनस है। साथ में ही आपको यहां पर टर्मिनल भी मिलेगा जो आप देख रहे हैं। इन टर्मिनल की सहायता से आपको इस पे कनेक्ट करना है, वो भी आप दिखाने वाले हैं। नेक्स्ट आप देखते हैं कि यहां पर पीवी ऑन ऑफ के लिए है, डीसी ऑन ऑफ स्विच है, यानी कि सोलर से जो एनर्जी आ रही है उसको बंद भी कर सकते हैं, चालू भी कर सकते हैं। नेक्स्ट यहां पर मैंने पहले भी बताया था कि सोलर पावर से जो स्ट्रिंग आ रही है उसको कनेक्ट करने के लिए प्लस का प्लस में, माइनस का माइनस में। नेक्स्ट ये जो आप कनेक्टर देख रहे हैं ये बैटरी बीएमएस और सिटी लिमिटर कनेक्ट करने के लिए, वो भी कनेक्ट करके दिखाने वाले हैं। नेक्स्ट यहां पर आप देख रहे हैं कि Wi-Fi लॉगर कनेक्टर है, यानी कि आपको Wi-Fi कनेक्ट करना है तो यहां पर आप कनेक्ट करेंगे। और लास्ट यहां पर तीन और आपको दिखाई दे रहे हैं जिसमें यानी कि जेन, जेन का मतलब होता है स्मार्ट लोड, यानी कि हैवी लोड चलाना है तो इस पे कनेक्ट होगा। और बैकअप यानी कि जो आपका नॉर्मल लोड चलाना है, और इसके साथ में आपका जो एसी ग्रिड जो कनेक्ट होगा वो यहां पर होगा। और आप inverter के इस साइड में आ जाइए तो यहां पर आपको स्विच मिलेगा ऑन ऑफ का। और नीचे की साइड में आप देखते हैं हीट सिंक लगा हुआ है। नेक्स्ट आप देख रहे हैं inverter के बाद में एक बैटरी दिखाई दे रही है, ये यानी कि एक बॉक्स की तरह नजर आ रही है। ये है बढ़ती टेक्नोलॉजी का एक पावर बैकअप बैटरी। ये 5 किलोवाट की बैटरी है और एक बैटरी आप ये लगा दीजिए घर में और उस तरफ आप जाएंगे तो लीड एसिड 5 बैटरी लगानी पड़ेगी आपको। ये जो बैटरी है इसकी खास बात है कि रैक माउंटेड है, एक साथ आप 16 बैटरी को कनेक्ट कर सकते हैं। इसकी डिजाइन लाइफ है 60 ईयर से। उसके साथ में अगर इसकी वारंटी की बात करते हैं ना, 10 साल की इसकी वारंटी है और 6000 लाइफ साइकिल है। अब कई सारे बंदे कमेंट करते हैं कि लिथियम आयन बैटरी में जो 6000 साइकिल या फिर बयालीस सौ साइकिल कुछ भी बताते हैं, वो अगर खत्म हो जाएगा तो क्या बैटरी डेड हो जाएगा? नहीं, बैटरी डेड नहीं होगा। मान लीजिए आपका 10 साल में या फिर 20 साल में जब भी आपके लाइफ साइकिल खत्म हो जाते हैं तो उसके बाद में भी 80% डीओडी रहता है। यानी कि अगर ये 5 किलोवाट की है तो इसमें से 20% माइनस कर दीजिए, उतना तो आपके बैकअप रहेगा ही रहेगा, पूरी तरह से ये खत्म नहीं होती है। इंस्टॉलेशन करने के लिए सबसे पहले हम इंस्टॉल करेंगे यहाँ पर लिथियम आयन बैटरी। तो इसके दो टर्मिनल दिखाई दे रहे हैं, एक रेड वाला टर्मिनल है उसको हम यहाँ पर कनेक्ट कर लेते हैं, फिर ब्लैक वाला टर्मिनल है उसको यहाँ पर कनेक्ट कर लेते हैं। फिर हम चलते हैं बैटरी की तरफ। बैटरी की तरफ भी दो टर्मिनल दिखाई दे रहे हैं, रेड और ब्लैक। इधर रेड वाला है तो उधर भी रेड वाला प्लस में कनेक्ट करना है और माइनस वाला है वो आपको ब्लैक में कनेक्ट करना है। ये हो गया अपना बैटरी इंस्टॉलेशन। तो सोलर पैनल इंस्टॉलेशन के लिए आप देख रहे हैं कि हमने यहाँ पर एग्जाम्पल दिखाने के लिए चार पैनल कनेक्ट किए हैं 335 वाट के और इसको सीरीज में कनेक्ट कर दिए हैं। और ये हमारी फर्स्ट स्ट्रिंग आई है, उसको हमने यहाँ पर आप देख रहे हैं जो माइनस वाला है वो माइनस में और प्लस वाला है वो प्लस में। ध्यान रहे जब भी आप सोलर पैनल इंस्टॉल कर रहे हैं तो ये जो स्विच है वो ऑफ की तरफ होना चाहिए। अगर ये ऑन की तरफ है तो इसको आप ऑफ की तरफ कर लीजिए। नेक्स्ट बारी आती है यहां पर जो बीएमएस है और सीटी लिमिटर है उसको इंस्टॉल करने के लिए। सबसे पहले यहां पर चार स्क्रू दिए गए हैं, इन चारों स्क्रू को खोल लीजिए और ये जो कवर है इसको बाहर निकाल लीजिए। और जो अपना सीटी लिमिटर है और बीएमएस है, सबसे पहले मैं सीटी लिमिटर इंस्टॉल कर रहा हूं। तो सीटी लिमिटर के जो यहाँ पर जो आप देख रहे हैं लेन वाली जो केबल है, जो आरजे फोर्टी फाइव कनेक्टर लगा हुआ है इसके ऊपर, तो इसे आप इस तरफ रखिए और इसके अंदर कनेक्टर में लगा दीजिए। और अंदर की तरफ आप देख रहे हैं ये आरजे फोर्टी फाइव का कनेक्टर यहाँ पर लगाना है। एक सिरा तो आपने इस तरफ लगाया है, तो दूसरा सिरा आपको यहाँ पर जो वायर आ रहा है आप देख रहे हैं, जो एसी ग्रिड का जो वायर आ रहा है उसमें लाइन यानी कि जो मेन फेस उस पे आपको सीटी लगाना है इस तरीके से। नेक्स्ट आप देख रहे हैं बीएमएस वाला, तो सेम यही प्रोसेस रहेगी। इसको भी यहाँ पर इस कवर में लगाने के बाद अंदर बीएमएस का जो पोर्ट है उसमें लगा देंगे। उसमें लगाने के बाद ये जो पूरा ऊपर से अपने कवर हटाया है उस कवर को वापस लगाना है, चारों स्क्रू को हम फिट कर देंगे। बीएमएस का एक सिरा इधर कनेक्ट किया है तो दूसरा सिरा हमें करना होता है बैटरी के ऊपर। तो बैटरी के ऊपर आप देख रहे हैं सी ए एन यानी कि कैन पोर्ट है, उसमें आपको कनेक्ट कर देना है। नेक्स्ट Wi-Fi कनेक्ट करने के लिए दोनों स्क्रू को आप ओपन कर लीजिए और ऊपर का जो कवर है उसको हटा लीजिए। फिर यहाँ पर आप देख रहे हैं ये Wi-Fi है और इसको इस तरीके से जैसे अपन वीजे केबल लगाते हैं उस तरीके से आपको यहाँ पर लगा देना है। अब बारी आती है आगे, यहाँ पर तीन कनेक्टर हैं। सबसे पहले मैं लेता हूं एसी कनेक्टर। तो एसी कनेक्टर में भी ये जो आपका पूरा कनेक्टर है उसमें आपको सबसे पहले फिट करना है। किस तरीके से लगाना है इसके ऊपर सब कुछ दिया होता है, एल एन यानी कि लाइन, न्यूट्रल और फेस। तो यहाँ पर जो ग्रीन वाला है वो यानी कि ग्राउंड का रहता है, रेड वाला फेस का रहता है और ब्लैक वाला है वो न्यूट्रल का रहता है। इसी तरीके से आप इसको कनेक्ट करके फिर ग्रिड का जो कनेक्टर है उसमें लगा दीजिए। नेक्स्ट फिर यहाँ पर आता है जेन पोर्ट यानी कि स्मार्ट लोड के लिए। तो इसको, इसमें दो वायर दिखाई दे रहे हैं, ब्लैक वाला और ब्लू वाला। तो ब्लू वाला है वो लाइन का है और ब्लैक वाला है वो न्यूट्रल का है। दोनों कनेक्ट करके फिर इसको भी कनेक्ट कर दीजिए। अगला आता है यहाँ पर बैकअप यानी कि नॉर्मल लोड के लिए। तो इसमें आप देख रहे हैं दो कलर हैं, एक येलो वाला है और एक ब्लैक वाला है। इन दोनों को इस तरीके से कनेक्ट कर लीजिए लाइन और न्यूट्रल में, और इसको भी आप कनेक्ट कर लीजिए। तो ये हो गया, यानी कि हमारा जितने भी वायर इंस्टॉल करने हैं वो हमने इंस्टॉल कर लिए हैं। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि एसी कनेक्टर, जेन कनेक्टर और बैकअप कनेक्टर जो कनेक्ट किए हैं उनके जो सामने वाले सिरे हैं वो एसी डीबी बॉक्स में कनेक्ट हैं और ये ऑलरेडी यानी कि कंपनी कनेक्ट करके ही देगी, आपको कहीं पर भी आपको कनेक्ट करने की जरूरत नहीं। बस इसमें जो एमसीबी है इसको आपको ऑन ऑफ करना है, जब चालू करना है तब ऑन कर दीजिए, जब बंद करना है तब आप इसे ऑफ कर लीजिए। अब यहाँ पर जैसे आप देख रहे हैं कि स्मार्ट लोड, नॉर्मल लोड और एसी इनपुट वो सारे हमने यहाँ पर ऊपर की साइड में आप देख रहे हैं कनेक्ट कर दी है। चलिए अब हम यहाँ पर लोड चला के दिखाते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो चुका है। ये बैटरी और ये inverter दोनों को कम्युनिकेट कर दिया है। सबसे पहले हमें बैटरी को ऑन करना है। बैटरी का ये स्विच है, इसे प्रेस करेंगे। जैसे ही मैंने प्रेस किया तो यहाँ पर जो Display है वो ऑन हो चुकी है। अभी आइए यहाँ पर inverter की तरफ। inverter की तरफ आने के बाद मैं यहाँ से inverter को ऑन करता हूँ। यहाँ से स्विच प्रेस किया और यहाँ पर ये inverter ऑन हो चुका है। अब यहाँ पर आप देखेंगे कि अभी यहाँ पर पीवी, बैटरी, ग्रिड, बैकअप कोई सा भी लाइट यहाँ पर जलता हुआ नहीं दिखाई दे रहा है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर बैटरी की ऑन कर दी है तो और नीचे की साइड में आप देखते हैं सिंबल बैटरी का आ चुका है। और अब मैं यहाँ पर पैनल को ऑन करता हूं। चलिए मैं ये पैनल को ऑन कर दिया मैंने। तो जैसे ही मैंने पैनल को ऑन किया तो पीवी वाला जो ग्रीन लाइट है वो जलना शुरू कर दिया है। और नीचे की साइड में आप देखते हैं तो यहाँ पर जो ये ग्राफ बना हुआ है इसमें भी पैनल शो हो चुका है। ये देख रहे हैं आप, ये बैटरी का हो गया है, ये पैनल का हो गया है। अब यहां पर मैं ग्रिड को ऑन करता हूं। तो चलिए मैं ग्रिड को ऑन कर देता हूं।
ग्रिड ऑन हो चुका है। अभी आप देखेंगे कि ग्रिड की जो लाइट है वो भी जलना शुरू हो जाएगी। ये देख रहे हैं आप, ग्रिड भी ऑन हो चुका है और इस तरफ आप देखते हैं जो ग्रिड का साइन है वो भी जलना शुरू हो चुका है। और ये यहाँ पर आप देख रहे हैं बैकअप, यानी कि जो अभी लोड है वो बैकअप पर चलेगा। तो चलिए अब हम यहाँ पर लाइव लोड देंगे। आ, इस तरह आप देख रहे हैं कि यानी कि बैटरी कितना परसेंट चार्ज है, 47%। और इस तरफ वापस आप देख रहे हैं कि जो वोल्टेज है एसी का जैसे 230 वोल्ट आ रहा है, ठीक है, अगर कम ज़्यादा आएगा तो भी आपको पता चल जाएगा। 50 हर्ट्ज इसकी फ्रीक्वेंसी है। सोलर से कितना आ रहा है वो भी आप देख सकते हैं यहाँ पर। चलिए तो अब मैं यहाँ पर लोड को चालू करता हूं। दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर हमने जो हमारा सबमर्सिबल पंप है 3 एचपी का, उसे हमने डायरेक्ट रन कर दिया है। ये देख सकते हैं बैटरी के ऊपर रन हो रहा है अभी। और inverter के अंदर आप देख सकते हैं कि अभी 1.5 किलोवाट लोड चल रहा है, जो आप देख सकते हैं ये 1.5 किलोवाट, 1.4 किलोवाट इस पर लोड चल रहा है। तो अभी हम क्या करेंगे, 3 एचपी मोटर को बंद कर रहे हैं और इस पर हम 5 एचपी का आटा चक्की चालू कर रहे हैं। अभी हम यहां पर आपको लाइव दिखा रहे हैं, हमारी 5 एचपी का फ्लोर मिल यानी कि आटा चक्की है। इस inverter पर चलेगा या नहीं चलेगा वो आपके सामने रहेगा। चलिए आप ऑन कीजिए इसको, ये देख सकते हैं
नहीं।
दोस्तों अभी आपने देखा है कि हमने यहाँ पर 3 एचपी का सबमर्सिबल पंप चलाया, चल गया है। इसी तरह अगर आप 3 एचपी का आटा चक्की चलाना चाहेंगे तो वो भी चल जाएगा। और उसके बाद में जो भी आपका घर का लोड है वो आप इस पर रन कर सकते हैं। एसी चला सकते हैं, कूलर चला सकते हैं, डीप फ्रीज चला सकते हैं, नॉर्मल फ्रिज चला सकते हैं, गीजर चला सकते हैं, यानी कि घर का पूरा लोड आप इस पर दे सकते हैं। दोस्तों अगर inverter के वारंटी की बात करते हैं तो 5 साल की इसकी वारंटी आती है और बैटरी की वारंटी है वो 10 साल की वारंटी आती है। अगर हम यहाँ पर inverter की कीमत की बात करते हैं तो ये 1,40,000 का है। साथ में ही बैटरी की बात करते हैं तो बैटरी आपको अलग-अलग उपलब्ध हो जाएगी। ये जो बैटरी है ऐसी ही बैटरी आपको कम से कम 1,10,000 से स्टार्ट होती है और आगे जहां तक आप चाहे वहां तक आप खरीद सकते हैं, पूरी रेक बना सकते हैं। दोस्तों अगर आप इसे खरीदना चाहते हैं तो दिए गए नंबर पर आप संपर्क करके खरीद सकते हैं। और साथ में ही वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करें, शेयर करें और बताइए आपको कौन सी बैटरी की जरूरत है और साथ में ही क्या-क्या घर का लोड चलाना है कमेंट करके बताइए। चलिए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को हिट करें। और अगर आप इस वीडियो को फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करें। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय भारत, जय राजस्थान, वंदे मातरम।